तो देखिए तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, मुख्यमंत्री bhajanlal sharma पहुंचे हैं गंगा माता मंदिर चांदपोल। सीएम हरी झंडी दिखाकर वाहन को रवाना कर रहे हैं। मंच पर मुख्यमंत्री उपस्थित हैं, बाल मुकुंदाचार्य साथ में आपको नजर आ रहे हैं। आपसे थोड़ी देर में कार्यक्रम की शुरुआत होगी। हरी झंडी दिखाकर वाहनों को रवाना किया जाएगा। अयोध्या जी की सीता रसोई के लिए भेजे जा रहे हैं 2100 तेल के पीपे और इस वाहन को मुख्यमंत्री आपसे थोड़ी देर में रवाना करने वाले हैं। तो देखिए 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है। देश भर में दीपावली जैसा माहौल होगा और अलग अलग राज्यों की ओर से कुछ ना कुछ भेजा जा रहा है। कहीं से विशाल घंटा भेजा गया तो कहीं से पीपे भेजे जा रहे हैं, कहीं से पोशाकें भेजी जा रही हैं। तो जिस पर जो बन रहा है अपनी श्रद्धा के अनुसार वो भेज रहे हैं अयोध्या जी। और अगर बात जयपुर की करें तो ये तस्वीरें सबसे पहले first india news पर अयोध्या जी की सीता रसोई के लिए भेजे जा रहे हैं 2100 तेल के पीपे। जिस वाहन में ये तेल के पीपे रखे जाएंगे, रवाना किया जाएगा उस वाहन को अब से थोड़ी देर में मुख्यमंत्री हरी झंडी दिखाकर वाहन को रवाना करने वाले हैं। ये देखिए साथ में बाल मुकुंदाचार्य मौजूद हैं, तिलक लगाकर मुख्यमंत्री का स्वागत और अभिनंदन किया जा रहा है। ऐश्वर्य प्रधान हमारे सहयोगी फोन लाइन पर हैं। ऐश्वर्य, आपने बताया था कि कार्यक्रम की शुरुआत होने वाली है, मुख्यमंत्री मंच पर पहुंच गए, आपसे थोड़ी देर में वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा।
देखिए, मुख्यमंत्री bhajanlal sharma घर पर मेल मुलाकातों में उन्हें काफी व्यस्त रहे, काफी अच्छी खासी संख्या में आज भीड़ भी आई थी। तो उसके बाद सीधे गंगा माता मंदिर पहुंचे हैं। गंगा माता मंदिर पर जो कार्यक्रम है, ये कार्यक्रम इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि अब राजस्थान से नियमित तौर पर अयोध्या के लिए कोई ना कोई सामग्री पहुंचाई जा रही है जो लोगों की आस्था का विषय है।
जी
आज जो सामग्री है वो 2100 तेल के पीपों की रवानगी करवाई जा रही है, जिसमें कैट जो है एक बड़ी संस्था है व्यापारियों की, तो कैट के सुरेश पाटोदिया तस्वीरों में दिखाई दे रहे हैं, तो दूसरी तरफ गोकुल माहेश्वरी भी हैं और अन्य व्यापारिक लोग हैं। बाकी स्थानीय जो विधायक है महंत बाल मुकुंद चार्य महाराज, उनकी भी मौजूदगी है और उनके अलावा अन्य जनप्रतिनिधि है, चंद्रमोहन बटवाड़ा भी यहाँ पर आए हुए हैं। तो इन तस्वीरों में आपको साफ दिखाई देगा। और उसके बाद महत्वपूर्ण चीज ये भी हो जाती है कि इस तरीके के कार्यक्रम नियमित तौर पर होते हैं। अजमेर से 2 दिन पहले भी वासुदेव देवनानी ने रोटी बनाने की 8 मशीनें रवाना की थी। ऐसे ही नियमित तौर पर कोई न कोई सामग्री राजस्थान से रवाना हो रही है। यहाँ पर सांसद रामचरण बोहरा की भी उपस्थिति है। सांसद रामचरण बोहरा आपको साफ दिखाई दे रहे हैं और सांसद रामचरण बोहरा के अलावा अन्य जो स्थानीय भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता या सामाजिक संस्थाओं से जुड़े लोग हैं या अन्य लोग हैं, वो इन चित्रों में आपको दिखाई दे रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री bhajanlal sharma बहुत ज्यादा देर यहाँ पर नहीं रुकेंगे अब सीधे यहां से रवाना हो जाएंगे अजमेर के पुष्कर के लिए। पुष्कर के बिल्कुल ठीक पास में दानेवाड़ा करके जगह है जहां पर कि viksit bharat sankalp yatra जो है, viksit bharat संकल्प शिविर जो है, उससे उसका अवलोकन करेंगे। लेकिन ये महत्वपूर्ण है कि कहीं ना कहीं से पूरे राजस्थान में नियमित तौर पर किसी ना किसी स्थान से कोई ना कोई रसद सामग्री रवाना होती है या कोई अपनी आस्था से जुड़ी जो भी चीजें होती है, भले ही वो एक रुपये का भी अपनी आस्था दिखाता हो तो वो भी लगातार दिखाई देता है।
बिल्कुल।
क्योंकि एक बार अंशदान का कार्यक्रम चला था, लोगों ने 100 रुपए से लेकर 1000, 10 लाख, 20 लाख, 1 करोड़ तक रुपए राम मंदिर निर्माण के लिए दिए, जो कि अंशदान था। एक एक व्यक्ति ने अपना सहयोग दिया। ऐसे ही हर कोई अपना सहयोग इसलिए भी देना चाहता है कि लाखों की संख्या में उस दिन वहां लोग मौजूद रहेंगे।
बिल्कुल
लाखों की संख्या में जब लोग मौजूद रहेंगे तो खाद्य सामग्री की भी आवश्यकता रहेगी। खाद्य सामग्री के अलावा अन्य व्यवस्थाएं, तेज सर्दी है तो कई लोगों के लिए बिस्तरों की, कंबलों की आवश्यकता रहेगी, टेंट की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि होटल्स हैं वो फुल हो जाएंगे, धर्मशालाएं हैं वो फुल हो जाएंगी। तो अपनी तरफ से जितनी कोई मदद कर पा रहा है वो राजस्थान ही नहीं अन्य प्रदेशों से भी यही कमोबेश स्थितियां हैं।
जी
मध्य प्रदेश की बात कर लो, गुजरात की बात कर लो, उत्तर प्रदेश की बात कर लो, या फिर दक्षिण राज्यों की भी बात कर लो, केरला से लेकर तमिलनाडु, पूरे भारत देश की आस्था से जुड़ा विषय है। तो हर कोई अपने तरीके से मदद कर रहा है, चाहे सामाजिक संगठन हो, धार्मिक संगठन हो या फिर अन्य कोई संगठन हो। जी
बिल्कुल। ऐश्वर्या, ये जो 2100 पीपे तेल के भेजे जा रहे हैं, इसमें किस किस की संलिप्तता है, किस किस की भूमिका है?
देखिए, सुरेश पाटोदिया, गोकुल माहेश्वरी और जो कॉन्फेडरेशन ऑफ ट्रेड करके, कैट करके एक यूनियन है तो व्यापारियों का, उससे जुड़े हुए लोग हैं, अंतर्राष्ट्रीय वैश्य महासम्मेलन से जुड़े लोग हैं। और यहाँ पर इस कार्यक्रम को करवाने का उद्देश्य यही है कि दूसरे लोग भी जागरूक और ज्यादा हों। अब आप तय मानकर चलिएगा कि आगामी दिनों में इसी तरीके के जो कार्यक्रम है वो लगातार जारी रहेंगे, ऐसे कार्यक्रम नियमित तौर पर जारी रहेंगे और इस तरीके के कार्यक्रमों के तहत कोई ना कोई अपनी मदद जो कर सकता है अंशदान के माध्यम से वो करेगा। मुख्यमंत्री हालांकि विलंब हुए हैं आज कार्यक्रम में, तो मुख्यमंत्री लोगों से मिलने जुलने में विलंब हुआ है उन्हें, लेकिन थोड़ी देर बाद वो पुष्कर के लिए रवाना हो जाएंगे। मुख्यमंत्री की यही खूबी है, मुख्यमंत्री bhajanlal sharma की, कि वो सभी से मिलते हैं, कोई भी आ जाता है उनसे मुलाकात अवश्य करते हैं।
जी
ऐसा नहीं कि कोई आया हो और वापस लौट जाए, सभी की बात सुनते हैं। हो सकता है कि समय किसी को कम मिले, किसी को ज्यादा मिल जाए, लेकिन बात सबकी सुनते हैं और ज्ञापन खासतौर पर सभी की इकट्ठा करते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात और बता दूं मैं आज इसमें कि मुख्यमंत्री ने मिसाल के तौर पर 100 लोगों के ज्ञापन लिए, तो 100 लोगों के ज्ञापन में से उन्हें कई ज्ञापनों की पूरी जानकारी होती है, लगभग लगभग सभी की होती है, लेकिन उनमें से किन्हीं भी 5 ज्ञापनों की जानकारी अधिकारियों को फोन करके ले लेते हैं कि भाई उस मामले में अपडेट बताओ मुझे।
जी
तो यदि कोई अपडेट नहीं देता है तो ये तय मानकर चलिए कि संभव ही नहीं कि कोई अपडेट नहीं दे। अगर नहीं देता है अपडेट तो फिर उसकी खिंचाई भी लगभग तय मानकर चलिए। तो इस तरीके का उनका लोगों की समस्याएं सुनने का सिस्टम है। यहाँ पर लोगों में उत्सुकता इसलिए कि चार दीवारी में ये आए हैं, अक्सर चार दीवारी आ जाते थे, चाहे भले ही चांदपोल हनुमान जी मंदिर का दर्शन करने का कार्यक्रम होता था या फिर सांगानेरी गेट हनुमान मंदिर का दर्शन, गोविंद देव जी अक्सर आया करते थे। जब भारतीय जनता पार्टी में महामंत्री थे तो नियमित तौर पर आना होता था, लेकिन बतौर मुख्यमंत्री एक सामान्य लोग या बाजार के व्यापारी, उनके लिए बड़ा अच्छा दृश्य है कि मुख्यमंत्री के तौर पर आज bhajan lal sharma उनके बीच में है, तो वो उनसे मिलना भी चाहते थे और काफी देर से उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे।
जी बिल्कुल, ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। मुख्यमंत्री bhajan lal sharma अभी मंच पर उपस्थित हैं। आपसे थोड़ी देर में वाहन को रवाना मुख्यमंत्री करने वाले हैं। ज्यादा समय यहाँ पर अब नहीं लगेगा क्योंकि इसके अतिरिक्त भी मुख्यमंत्री के कई कार्यक्रम हैं, लेकिन क्योंकि आध्यात्म से जुड़े हुए हैं, भक्ति मुख्यमंत्री की समय समय पर हमने देखी है, लेकिन यहाँ पर कार्यक्रम से पहले 2100 तेल के पीपे
जी
जो वाहन में रखकर अभी भेजे जाएंगे, यहाँ से रवाना किया जाएगा वाहन। और ऐश्वर्य प्रधान लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। ऐश्वर्य, क्योंकि बेहद अहम इसलिए भी है क्योंकि देश भर की अगर बात की जाए तो बड़ा कार्यक्रम है जिस पर जो बन पा रहा है वो उस तरीके से कर रहा है। बात अगर सीता रसोई की की जाए, यहाँ पर जो अन्न बनेगा, जो लाखों लोग उसका सेवन करेंगे, प्रसादी को चखेंगे, उसमें भूमिका फिर जयपुर की भी हो जाएगी।
देखिए, ये इतना बड़ा विषय है कि यहाँ पर किसी को किसी ने नहीं कहा है कि आप मदद करें, क्योंकि सरकारें हैं वो अपने माध्यम से बेहद सक्षम होती हैं और सरकारों के अलावा लोग भी सक्षम होते हैं। तो ये जो कार्यक्रम है ये स्वयं प्रेरित भाव से लोगों के द्वारा किया जा रहा है। आपको मंच पर दिखाई देंगे कि रामचरण बोहरा।
आयोजकों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामना देता हूं। और हम सौभाग्यशाली हैं जो सदियां गुजर गई, पीढ़ियां गुजर गई, पर हमारे सामने माननीय प्रधानमंत्री जी के अथक प्रयास से सुप्रीम कोर्ट का फैसला लेकर शिलान्यास हुआ और 22 तारीख 2024 को, 22 जनवरी 2024 को प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव होने जा रहा है। आप सबको मैं बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। और हम सबके मध्य आदरणीय सीएम साहब ने आकर और आज यात्रा को प्रारंभ करने का, हरी झंडी दिखाने का कार्यक्रम किया है। मैं जयपुर की जनता की तरफ से, वैसे आप भी इसी जयपुर के विधायक हैं और मुख्यमंत्री हैं, तो आपको जयपुर की जनता की तरफ से बहुत बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और आपका आभार प्रकट करता हूं कि आपने जिस प्रकार का समय, बिल्कुल समय नहीं था, उसके बावजूद भी आप पधारे और आज सबको शुभकामना देने पधारे। मैं बाल मुकुंदाचार्य जी हमारे विधायक हैं, इनको भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। सभी आयोजकों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामना देता हूं। और हम सब इस 2024 के कालखंड में सबके घरों में संपन्नता रहे, सब सुखी रहे, आरोग्य रहे, इसी आशा और विश्वास साथ आप सबको मेरे तरफ से बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।